दोस्तों, क्या आपके भी vinca की जो हाइब्रिड वैरायटी होती है वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है? ऐसा क्यों होता है, मैं आपको डिटेल के साथ बताने जा रही हूँ। हेलो दोस्तों, welcome to my channel, hope you are doing well. तो दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है vinca plant के ऊपर। आप ये देख रहे हैं मेरे vinca के दो प्लांट जो अभी रिसेंटली इनको मैंने रिपोर्ट किया है और इसकी डिटेल मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो और ये जो है ये दोनों हाइब्रिड वैरायटी के हैं और इनके कलर मुझे काफ़ी प्यारा लगे, ये पीच कलर में है। तो जैसे कि पता है आपको कि जो हाइब्रिड वैरायटी होती है वो बहुत डेलिकेट सी होती है, अगर हमें इनको ध्यान नहीं दिया तो ये बहुत जल्दी ही ख़राब हो जाती हैं। तो हमें ऐसा क्या करते रहना चाहिए कि जो हमारा प्लांट है वो ख़राब ना हो, अच्छे से चलता रहे और हमें ढेर सारे फ्लावर देता रहे। और इसके ही अपोजिट जो देसी वैरायटी होती है इनकी, वो काफ़ी हार्डी टाइप की होती हैं। आपने देखा होगा कहीं पे भी नदी किनारे नालों में वो इजीली आपको देखने को मिल जाती है। ये जो देसी वैरायटी होती है, अगर प्लांट एक बार कहीं उग जाए तो हमेशा बना रहता है, क्योंकि उसके सीड गिर के वो अपने आप जर्मिनेट हो जाते हैं और ये जल्दी मरते नहीं हैं। तो आप यहाँ पे देख रही है, ये मेरी हाइब्रिड वैरायटी है और ये जो दूसरा कलर है मेरा, ये लाइट पर्पल कलर में है। ये कलर मुझे काफ़ी बहुत प्यारा लगा। तो जो हाइब्रिड वैरायटी में जो प्रॉब्लम आती है दोस्तों, ये पत्तियां देखिए, पत्तियां येलो होके इनकी गिर जाती हैं और प्लांट हमारा ख़राब होने लग जाता है। और दूसरी जो प्रॉब्लम आती है, जो इसके स्टेम है वो गलने लग जाते हैं। तो इसका कारण ये है कि दोस्तों हमें इनको ओवर वाटरिंग से बचाना है। ये ज़्यादा पानी टॉलरेट नहीं कर पाते हैं और ये ख़राब हो जाते हैं, इनके रूट गल जाते हैं और साथ में स्टेम भी गल जाता है। ये प्रॉब्लम मैंने फेस किया है स्टार्टिंग में, बट अब मुझे काफ़ी एक्सपीरियंस हो चुका है। ओवर वाटरिंग से इनमें फंगस लग जाता है और इससे हमारा प्लांट ख़राब हो जाता है। तो इससे बचने के लिए दोस्तों हमें एक काम करते रहना पड़ेगा। आ, इसके लिए हमें इसके जो सॉइल प्रिपेयर करेंगे तो काफ़ी वेल ड्रेन बनाना पड़ेगा। इसके लिए हम 40% सैंड प्लस बाकी जो दो दो हिस्सा आप कंपोज का ले लो और नॉर्मल गार्डन सॉइल ले लो। आप कंपोज में कोई भी कंपोज ले सकते हैं, चाहे काउडंग मैन्योर ले लें या फिर वर्मी कंपोज ले लें, सॉरी, या फिर लीफ मोल्ड ले लें, आप कोई भी यूज़ करें। उसके बाद इस प्लांट को उसी भी सॉइल में लगाएं। इससे जो पानी होगा वो खड़ा नहीं होगा और हमारा प्लांट खराब नहीं होगा। मेन प्रॉब्लम जो आती है इस प्लांट में, जो पानी खड़े होने की वजह से ये हमारा प्लांट मर जाता है।
तो यहाँ पे जो मैंने सॉइल लिए हैं उनमें मैंने 40 परसेंट सैंड लिया है और बाकी दोनों हिस्सा एक एक हिस्सा मैंने compost plus normal garden soil लिया है और साथ में एक मुट्ठी मैंने जो कोल की जो चिप्स होती हैं कोयले की वो भी मैंने डाला है ताकि मेरा प्लांट में फंगस ना लगे। तो ये जो मेरा प्लांट है ये दो दिन पहले मैं नर्सरी से लेके आई थी और इस बात का ध्यान तुरंत नर्सरी से लाए हुए प्लांट को रिपोर्ट ना करे, उसको टाइम दे, एटलीस्ट दो दिन के बाद ही रिपोर्ट करे। तो यहाँ पे मैं फाइनली इनको Repotting करने जा रही हूँ। जो मैंने गमला लिया है वो मेरा एट इंच इंच का सच्चे गमला है और इसके ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए मैं कोयले का ही यूज़ करूँगी। ये देखिए मैं कोयले का यूज़ कर रही हूँ और साथ में मेरे पास आ, कुछ पड़े हैं जो कोको क्वायर होते हैं वो पड़े हैं, नारियल के जो छिलके होते हैं वो पड़े हैं। आ, इसके ऊपर से मैं उनका भी यूज़ करूँगी ताकि जो मेरा ड्रेनेज हो अच्छा बना रहे और साथ में जो ड्रेनेज होल में मिट्टी मेरे बाहर ना निकले पानी के साथ साथ, तो इससे ये कोकोनट क्वायर ये बचाएगा। और दोस्तों एक बात का ध्यान दें कि आप इसका जो मिट्टी बनाएंगे उसमें कोकोपीट ना ऐड करें तो अच्छा होगा। और आप नीम खली भी ऐड कर सकते हैं और साथ में तो फंजीसाइड आपको ऐड करना ही करना है। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो मिट्टी है बन के रेडी है, ये मैं पहले ही बना के रख रख देती हूँ इकट्ठे ताकि मुझे बार बार बनाना ना पड़े। तो यहाँ पे मैंने हाफ मिट्टी फिल कर ली है और आप रूट बॉल को बहुत ही केयरफुली से निकालें। ध्यान दें कि इनके जो रूट हो वो डैमेज ना हो। ये मेरा जो प्लांट है वो काफ़ी वेल ड्रेन सॉइल में लगा हुआ है, सैंडी सॉइल में लगा हुआ है, तो इनमें मैं ज़्यादा छेड़खानी नहीं करूँगी, नहीं, नहीं तो मेरा प्लांट ख़राब हो जाएगा। ये देखिए पकड़ने से ही मेरा प्लांट ये खुल रहे हैं, इसकी मिट्टी काफ़ी वेल ड्रेन बना रखा है नर्सरी वालों ने, आप देख सकते हैं। तो हमें ऐसी मिट्टी रेडी करनी है। तो यहाँ पे मैं रख के और पूरी सॉइल अच्छे से इसमें टैप कर दूंगी और उसके बाद मैं इनको वाटरिंग कर दूंगी। तो ऐसे दोस्तों मैं लगा के दोनों प्लांट आपको दिखाती हूँ, उसके बाद मैं डिटेल बताती हूँ। दोस्तों हमें हाइब्रिड में ये एडवांटेज मिलती है कि इसमें बहुत सारे कलर वैरायटी आती हैं और जो हमारे देसी वाले होते हैं उनमें दो या तीन मुश्किल से कलर मिलते हैं, वाइट, कुछ पिंक और एक red, I think red, light red colour में आते हैं। लेकिन जो हाइब्रिड होते हैं उनमें तो कलर का भरमार होता है, आप जो मर्जी कलर ढूंढ लो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने दोनों प्लांट को रिपोर्ट कर लिया है। अब बारी आती है इनको पानी देने के लिए। तो यहाँ पे जो दो लीटर कंटेनर है उनमें मैंने दो लीटर पानी लिए हैं और इसमें मैं मिक्स करूंगी half teaspoon Epsom salt, ताकि जो मेरा एक प्लांट का रूट बॉल है वो पूरी तरीके से खुल गया था, तो जो प्लांट को डैमेज हुए हैं उनके रूट उन उससे थोड़ा बचा जाए। तो इसके लिए मैं इसमें एप्सम सॉल्ट डाल रही हूँ ताकि मेरा प्लांट है वो शॉक में ना जाए।
तो एप्सम सॉल्ट को अच्छे से डिजॉल्व करके ही पानी दे। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं जो मेरी पॉट में मिट्टी है वो ऊपर तक है, बिल्कुल भरी हुई सी है। तो क्योंकि इसका रीज़न ये है कि मैंने अपने पॉट को भी टैप नहीं किया है, पानी देने के बाद ये अपने आप जो मिट्टी है वो नीचे बैठ जाएंगी। तो थोड़ी थोड़ी करके मैं इनको पानी दे दूंगी और तीन चार बार दूंगी, उससे मेरा प्लांट की जो पानी की रिक्वायरमेंट है वो पूरी फुल हो जाएगी। तो दोस्तों अगला जो काम करना है, इनको रिपोर्ट करने के बाद हमें अभी तो इंडोर ही रखना है, शेडी एरिया में रखना है, इनको डायरेक्ट धूप में नहीं निकालनी है, नहीं तो हमारा प्लांट ख़राब हो सकता है। और उनके 15 डेज़ के बाद अगर जो प्रॉब्लम आती है vinca plant में जो ख़राब हो जाते हैं, उनको 15 डेज़ के बाद हमें जो फंजीसाइड है उसके सॉइल के आसपास हमें देते रहना है ऐसी। और साथ में आप पानी में मिक्स करके इनको स्प्रे भी कर सकते हैं सात से आठ दिन के गैप पे। और ये ध्यान दें कि बिल्कुल इवनिंग में इनको स्प्रे ना करें, थोड़ा दिन हो तो ही करें ताकि जो है पानी वो सूख जाए। तो Repotting के बाद पानी आप जो फर्स्ट टाइम देंगे वो पूरी भरपूर पानी देंगे, अच्छे से पानी दे देंगे ताकि जो पानी है ड्रेनेज होल से बाहर आनी चाहिए। उसके बाद जब आप सेकंड वाटरिंग करेंगे तो आप सॉइल चेक करके ही करें, स्पेशली vinca में अगर एक इंच तक सॉइल आपको ड्राई लगे तो ही पानी दे, नहीं तो ना दे। आ, ये प्लांट अगर ग्रीन नेट के नीचे रखे रहते हैं तो इनमें एक दिन करके पानी दे तो भी चलता है, क्योंकि आ, मैं ऐसा एक्सपीरियंस कर चुकी हूँ। ऐसा होता है जो मेरे ग्रीन नेट के लगे हुए हैं वो प्लांट एक दिन के बाद ही इनका पानी पूरा तरीके से सूखता है। तो जो मैं फर्स्ट प्लांट लेके आई थी रेड कलर का, वो मैं अच्छे से चल रहा है वो मेरा प्लांट। और इनको अच्छे से बूशी प्लस ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए आप 15 डेज के गैप पे बनाना पील का यूज़ करें और मंथली बेसिस पे आप डीएपी के दाने यूज कर सकते हैं और जो सीवीड है वो भी यूज़ कर सकते हैं बनाना पील के साथ, और जो डीएपी है वो अलग से दीजिएगा आप। तो ये मंथली बेसिस पे इन इन पे ये काम कर सकते हैं और तो इससे हमारा प्लांट बूशी और इनमें बहुत सारी फ्लावरिंग आएंगी। तो ये देखिए मेरा फर्स्ट प्लांट है जो ये भी काफ़ी अच्छे से चल। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट है जिनका आप ध्यान रखेंगे तो आपका प्लांट कभी भी खराब नहीं होगा। तो आशा करती हूँ कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे। Thank you, thank you for watching, bye bye, take care.